अविश्वास प्रस्ताव में आपने मुझे बोलने का मौका दिया जो सयुक्त विपक्ष द्वारा लाया गया है अज्जश मौर्जे मैं आपको भूँ धन्यवाद देती हूँ सत्तापक्ष के लोग कह रहे थे मिनिस्टर कह रहे थे कि हमको राजस्थान में चर्चा करनी चाहिए जो महलाओं के साथ जगन्य अपराद हो रहे हैं गुजरात की चर्चा करनी चाहिए 36 गर्ड की चर्चा करनी चाहिए तो मद्द प्रदेश की भी चर्चा होनी चाहिए उत्तर प्रदेश की भी जरूर चर्चा होनी चाहिए क्योंकि आकड़े बताते हैं NCRB के कि हर रोज हर तीन घंटे में एक महिला का शाररिक उत्पीडन उत्तर पदेश में हो रहा है और उत्तर पदेश की सरकार और केंडर की सरकार और ये डबल अंजन की सरकार इस बात का संध्यान नहीं ले रही है Sir, Manipur की जो घटना हुई है सर यह कोई मामुली हटना नहीं है यह भूछी समवेदन शील घटना है और Sir, सरकार का रविया भूछी समवेदन हीन रहा है इस मामले को लेकर Sir, यह सरकार अहंकार में डूबी वी सरकार है द्रब, मध और दम में डूबी वी सरकार है, Sir destruction of human rights and using women as instrument for appropriating violence is simply unacceptable in the constitutional democracy, sir. Very good. Very good point. Sir, और इसकी इस पूरे कांड की, sir, निन्दा पूरे विश्म में हुई है, और हम भारत वास्यों का सर श्रम से जुखा है, sir, इस घटना को लेकर. Sir, it was a state-sponsored ethnic violence. Sir, अगर विज्वल्स सोचल मीडिया के माध्यम से नहीं निकल के आते, तो किसी को भी नहीं पता चलता कि क्या हुआ है मनिपर में. Sir, और जो विज्वल्स आए, जहां पर महलाओ को नंगा किया गया, उनका रेप किया गया. Sir, कौन जिम्मेदार है, sir, इसका? Sir, और यह कोई एक ऐसा बाक्य नहीं था. ऐसे जैसे सुप्रिया सूले जी ने कहा, ऐसे लगबग 4,000 FIs इस तरह की रेजिस्टर हुई है, sir. So, हम सरकार के जानना चाहते हैं, सरकार से, कितनों पर आक्शन हुआ है, कितनी गरिफतारिया हुई है, sir. Sir, लगबग 60,000 लोग दिस्प्लेस हुए हैं, वह अपने घर में नहीं रह रहे हैं. 14,000 चिल्रेन आप दिस्प्लेस हैं, they are not able to go to schools, and sir, there are more than 150 deaths. Sir, तो इस भाजपा की नेतिक और आजनेतिक जिम्मेदारी नहीं हैं? Sir, we just requested our Honorable Prime Minister to come to the House, and so that we can talk about it. So that we could just share our viewpoints with the Honorable Prime Minister, जिससे Honorable Prime Minister के हम सामने बात रखना चाहते थे, लेकिन Honorable Prime Minister आज भी मौझूद नहीं है, इस चीज की हमें हमेशा कमी महसूस होगी. Sir, CM का ये विशेश धर्म था, क्योंकि वह CM की कुरसी में बैठे थे, उनका विशेश धर्म था, कि वो हो, इस वाइलेंस को रोकने का काम करें. Sir, it is a bordering state. हमारी full army वहाँ पर deployed रहती है. Assam Rifles वहाँ पर है, Sir. Border Security Force है, Sir. अगर government चाहती वहाँ की, तो within two days, Sir, ये र कंट्रोल में लाय जा सकता था वाइलेंस. लेकिन, सरकार की intention was not right. और, Sir, आज भी सरकार deception mode पे ही है. Sir, Honorable Prime Minister said, हमेशे उनने का है, कि वासुदेव कुटम कम, पूर्वा विश्व मेरा परिवार है, Sir. So, मनिपूर हमारा परिवार नहीं है, Sir. कि हमारे देश का अंग नहीं है, Sir. तो ये step motherly treatment मनिपूर को क्यों दिया जा रहा है, Sir. Sir, BJP, की जो नीती है, Sir. वो नफरत की राजनीती करते हैं. Sir, वो वोट की राजनीती करते हैं, Sir. और BJP पूरी तरह से इसके लिए जिम्मेदार है, Sir. Sir, I would request you. Sir, internal security is at risk, not only in मनिपूर, Sir, but also in Mizoram, Tripura, South Assam, Sir, and Haryana, Sir. As we see, the elections are coming by. The deteriorating law and order condition and the sense of security is deteriorating among the people of this country, Sir. So the external security of the country and the integrity of our borders is also at the risk. Sir, Gaurav Ji ने कहा, कि क्या बात भी प्राण मंत्री के बीच में और चाइना के प्राण मंत्री के बीच में. Sir, we want कि जो चाइना के साथ unresolved issue है regarding the borders of the country दो साल से, Sir. Sir, इस पे खुले तौर पे सदन पे बात होनी चाहिए. And Sir, मौजूदा सरकार इंफिल्टरेशन पे बात करती है कि माइगरेंस आ गए है, Sir. Sir, but the government can always work on the infiltration by controlling the borders, Sir. Sir, यह सरकार borders of control क्यों नहीं कर रही है, क्यों infiltration होने दे रही है, Sir. Sir, आज की तारीक में महंगाई सबसे बड़ा बुद्दा है आप जंता का, Sir. जहां, समाजवादी पाटी ने हमेशा कहा कि रोटी कपड़ा सस्ती हो, दवा पढ़ाई मुफ्त हो. जो middle class है, जो गरीब तपका है, सब परिशान है, चाहे वो school की fees हो, चाहे वो medical bills हो, चाहे वो rents हो, चाहे वो housing हो, चाहे वो land prices हो, चाहे वो petrol, diesel और kerosene के दाम हो, चाहे वो बजली हो, Sir. Sir, उत्तरपदेश में no increase in production और बिजली भी मोहाया नहीं करा पारी है या सरकार सर। Sir, Farmers, हमारे किसानों की जो स्थिती है आज के भारत में Sir Farmers are having the worst time ever in the independent India Sir, आप तीन कानून लेके आए, काले कानून नजाने कितने किसानों ने अपनी जान गवाई बुद्हान मंत्री जी ने कहा था कि वो yet materialized, Sir, Sir, artificial scarcity create की जाती है, लेकिन इसका जो मुनाफ़ा होता है, Sir, वो हमारे किसान भाईयों को नहीं मिल रहा है, तो ये किसान भाईयों को को मुनाफ़ा नहीं मिल रहा है, मुनाफ़ा जाता कहां पे है, Sir, Sir, इतनी महंगाई हो गई है कि, Sir, महलाओna अगर वह चाहती है कि दार, डोटी, सबजी, पनीर उसकी थाली में हो, तो महला नहीं कर पा रही है, sir. Sir, BJP is destroying the administrative and financial federalism, exposed by the framers of the constitution. Sir, they are destroying the institution right from EC, ED, CBI to others. Sir, they are using them as tool to harass the people of the country, sir. And sir, the government of India की minister ने तो यहाँ खड़े थी वो, और उने सीथे ठेटन किया कि आपके घर भी ED भेज देंगे. Sir, this is a new law in our democracy. Sir, there has been regular unemployment in the country. Sir, बेरोजगारी से युवा परेशान है आज की तारीक में. Sir, अगनीवी जैसी योजना हैं, जब यह सरकार लेके आती हैं, जिसमें कोई clarity नहीं है, आप हमारे नौजवानों को वर्दी तो पनाएंगे, लेकिन चार साल बाद आप उनकी वर्दी उतारने का भी काम करेंगे. So as per the Rajasaba question reply, almost 1.2… details are vacant in Uttar Pradesh of teachers for classes 1 to 8 in the government schools. similar situation is there in U.P. Police, in the hospitals, in nurses, in ITI's, in PHC's, in Home Guards, in Universities and much more, sir. Sir, all the Government of India schemes have failed and collapsed, sir. Be it skill India, make in India, digital India, Swachh, Bharat, Abiyan. Sir, please come and see what Swachh, Bharat, Abiyan is. सर बनारस को क्योटो बनाने की बात कही गई थी सर सारे जूटे वादे थे सर बीजेपी पीपल इंडल्च in the politics of divide, hate and rule लोगों में विभाजन करके आप साशन करना चाहते हैं sir the condition of the OPCs, the SCs, the STs, women and minorities is threatened every day by this government sir, they feel as if they are the second class citizens sir, sir you gave him so much of time sir, I've had requests sir, it is proportionate time, sir the position of OPCs, SCs, women and minorities is threatened every day in this government, they feel as if they are the second class citizens, police has become a tool of harassment sir, sir a family in Uttar Pradesh was burnt alive by the UP police, in Kanpur Dihad sir, sir I would request you and aap request kareenge Prime Minister sahab ko ki wo aay, sir bhoot hi sadan mein log bhoot kam hai, thank you, aayenge, sir I would like to thank you for giving me an opportunity to speak here, sir tomorrow, sir, Giri. Giri, aap, aap complete ki ji, jia, okey, okey, noong. Sir, 1942 mein sir, aap agas ke din he quit indiya movement ki साяपनα ho zeros, sir. Sir aaj bhi aсть agas hai ane sir mein kehna chaon ghi bjp k leogo se, ki stop dividing our country, stop dividing indiya, sir any words sir I would like to thank you. श्रीपना के मिश्रजी